Hello everyone, I am Neha vedwan और अपने इस चैनल पे मैं आपको कंप्लीट ग्रामर कराने वाली हूँ। सो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करना मत भूलिएगा। Okay, now start our video. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है काउंटेबल एंड Uncountable Noun का। तो काउंटेबल जैसे कि आपको काउंट से ही पता चल रहा होगा, जिसको हम काउंट कर सकते हैं, काउंट जिसको हम काउंट कर सकते हैं। अब वो कौन है? The noun which can be counted, जिसको हम काउंट कर सकते हैं, तो वो हमारे क्या हो गए? Countable Noun होते हैं। जैसे कि मैं आपको प्रॉपर नाउन पढ़ा चुकी हूँ। प्रॉपर नाउन क्या होता है? जो एक पार्टिकुलर पर्सन का नेम होता है, जैसे कि राधा या फिर कोई भी आपके सामने जो भी कोई पार्टिकुलर पर्सन होगा जिसे आप नेम से कॉल करोगे तो वो आपको आपके सामने आ जाएगा। तो वो क्या है आपका प्रॉपर नाउन। मैं आपको अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ, अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप मेरी वो वीडियो देख लीजिए। और नेक्स्ट है हमारा कॉमन नाउन। कॉमन नाउन जिसको हम जो, जो पूरी क्लास को डिनोट करता है, मैं आपको ये भी पढ़ा चुकी हूँ। कॉमन नाउन क्या करता है? पूरी क्लास को डिनोट करता है। जैसे कि गर्ल, गर्ल क्या है? पूरी गर्ल को डिनोट करेगी, वो पूरी क्लास को डिनोट करेगी। ओके, जैसे कि कंट्री, सारी कंट्री को डिनोट करेगी, वो एक पर्टिकुलर कंट्री को डिनोट नहीं करेगी। जैसे कि कंट्री हो गया हमारा, कंट्री हमारा क्या हो गया? कॉमन नाउन। और अगर मैं कंट्री के सामने क्या रख दूँ? इंडिया, तो इंडिया हमारा क्या हो गया? Proper noun. So got my point. Next है हमारा कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन क्या होता है? जैसे कि मैंने अपनी ये भी वीडियो में आपको आ, मैं इस वीडियो में आपको कलेक्टिव नाउन के बारे में बता चुकी हूँ। कलेक्टिव नाउन क्या होता है कि जब हम क्या करते हैं, आ, किसी पर्सन को या किसी क्रिएचर को या फिर किसी थिंग को एक ग्रुप में कन्वर्ट कर देते हैं, और जब हम उसका एक ग्रुप बना देते हैं तो उस ग्रुप को एक नाम दे देते हैं और वही नाम हमारा क्या हो जाता है? कलेक्टिव नाउन हो जाता है। ठीक है, गॉट my point. तो कलेक्टिव नाउन को भी तो हम काउंट कर सकते हैं। जैसे कि सपोज करो हमने इलेवन प्लेयर की एक टीम बना दी, तो टीम हमारा क्या हो गया? कलेक्टिव नाउन। और कलेक्टिव नाउन क्या हम उस टीम को काउंट नहीं कर सकते कि इस टीम में कितने मेंबर हैं? कर सकते हैं ना, तो उसको भी हम काउंट कर सकते हैं कि इस टीम में हमारे इलेवन मेंबर हैं या इस टीम में हमारे ट्वेल्व मेंबर हैं, तो हम उसको काउंट ईजीली कर सकते हैं। चलो अब आगे बढ़ते हैं। आगे नेक्स्ट है हमारा Uncountable Noun. Uncountable जैसे कि आपको आ, आ, इसी पता चल रहा होगा अन, हमने काउंटेबल में स्टार्टिंग में क्या लगा दिया? अन, जो हमारा क्या बन गया? एक नेगेटिव सेंस दे रहा है, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं। The noun which can not be counted, जिसको हम क्या नहीं कर सकते? काउंट नहीं कर सकते हैं। मैं आपको ऑलरेडी मटेरियल नाउन पढ़ा चुकी हूँ। मटेरियल नाउन क्या होता है? गॉड गिफ्टेड। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप मेरी वो वीडियो देख लीजिए, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो मटेरियल नाउन क्या होता है? गॉड गिफ्टेड। तो क्या हम गॉड गिफ्टेड जो भी हम गॉड ने हमें दिया है हम उसको काउंट कर सकते हैं? क्या हम काउंट कर सकते हैं कि गोल्ड कितना है? नहीं काउंट कर सकते।
क्या हम काउंट कर सकते हैं मिल्क कितना है? एक मिल्क है, दो मिल्क है, तीन मिल्क है, नहीं काउंट कर सकते। तो जो चीज़ गॉड गिफ्टेड है हम उसको काउंट नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन को क्या हम काउंट कर सकते हैं? एब्स्ट्रैक्ट नाउन मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? एक फीलिंग होती है जो हम उसको अपनी जो हमारे अंदर जो फीलिंग होती है उसको हम एक नाम दे देते हैं, that is called abstract noun. जैसे कि अगर हमारे अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है तो हमें गुस्सा आ रहा है तो हमने उसको गुस्से को क्या नाम दे दिया? एंगर का नाम दे दिया। और एंगर हमारा क्या बन गया? एब्स्ट्रैक्ट नाउन बन गया। अब एब्स्ट्रैक्ट नाउन को क्या हम काउंट कर सकते हैं कि हमारे अंदर कितना गुस्सा, एक गुस्सा है, दो गुस्सा है, तीन गुस्सा है, नहीं काउंट कर सकते ना। तो जो चीज़ हम काउंट नहीं कर सकते हैं तो वो हमारा क्या हो गया? Uncountable Noun हो गया। तो मटेरियल नाउन जो कि गॉड गिफ्टेड है, we can't count, हम उसको काउंट नहीं कर सकते हैं। एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो कि हमारी फीलिंग होती है, जिन्हें हम अपनी ज्ञानेंद्रियों से ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना टच कर सकते हैं, ना ही हम उसको क्या कर सकते हैं, आ, ना हम उसको सुन सकते हैं। सो गॉट my point. आपको मटेरियल नाउन जो कि गॉड गिफ्टेड है हम उसको काउंट नहीं कर सकते। एब्स्ट्रैक्ट नाउन जिसको हम ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना हम उसको टच कर सकते हैं, तो हम इनको भी काउंट नहीं कर सकते। जो चीज़ हम देख ही नहीं सकते उसको काउंट कैसे करेंगे कि भाई कितनी है? जो चीज़ हम नहीं सुन सकते हम उसको कैसे काउंट करेंगे कि कितनी है? समझ आ गया? क्योंकि हम जो चीज़ टच नहीं कर सकते, कई बार आ, हम सपोज करो एक ब्लाइंड पर्सन है तो वो भी तो टच करके बता सकता है ना कि यहाँ पे कितनी वस्तुएँ रखी हैं, कितने पर्सन यहाँ पे खड़े हुए हैं, वो बता सकता है टच करके। तो अगर हम एक सिंपल लैंग्वेज में बोले, जिस चीज़ को हम नहीं काउंट कर सकते that is called uncountable noun, और जिसको हम काउंट कर सकते हैं वो है हमारे काउंटेबल नाउन। तो काउंटेबल नाउन में हमारे कौन आ गए? Proper noun, common noun and collective noun, that is countable noun. और Uncountable Noun में हमारे मटेरियल नाउन जो कि गॉड गिफ्टेड है, हम उनको काउंट नहीं कर सकते। एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो हमारी फीलिंग है, हम अपनी फीलिंग को जो अपनी फाइव सेंसेस से ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना उनको टच कर सकते हैं, वो भी हमारी क्या है, Uncountable Noun है। तो आपको कुछ भी नहीं लर्न करना। अगर मैंने आपको ये सारे नाउन पढ़ा चुकी हूँ, अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो please check out my video. Okay, now अब हम अपनी वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video.